आ जाइए। Online live, live come fast. Online live सुन पा रहे हैं बताएंगे। राहुल, सृष्टि, पलक, श्वेत, अयान, लाइव सेटल डाउन, बैठ जाओ बैठ जाओ, बातचीत नहीं, सीधा बैठो, जगह पे आओ, बातचीत कम करेंगे। हाँ आप लोग क्लास के बीच में एकदम बातचीत नहीं, डिस्कशन कर सकते हैं, healthy discussion is allowed, but बाकी हेल्दी चीज is not allowed. Like Divya, Tushar, yes, Tanya, Milan, जल्दी से आएंगे सब। Online live live last class हमने बेसिक्स को एक लेवल ऊपर लेके गए थे। क्या हमने चेंजेस इन कॉस्ट पढ़ा था क्या लास्ट डे? क्या टॉपिक करा था बताओ तो? चेंजेस इन कॉस्ट। अच्छा, मतलब जरूरी नहीं है कि कॉस्ट सेम रहे, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट भी क्या हो सकता है बताओ? वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट भी क्या हो सकता है? चेंज। और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट भी क्या हो सकता है? Change. It depends upon beyond certain level, या अगर कोई दुनिया में इकोनॉमी चेंज आ जाए, जैसे अचानक से पेपर का दाम गिर जाएगा तो ऑब्वियसली बुक्स का दाम क्या होगा? गिर जाएगा। तो सर अचानक से पेपर का दाम बढ़ जाएगा तो बुक्स का दाम, तो क्या कॉस्ट पर यूनिट चेंज हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। ऑन the other hand क्या रेंट चेंज हो सकती है, जगह का भाड़ा? बिल्कुल सर, इस महीना अलग, अगले महीने से बोल देंगे बढ़ा के लेंगे, उसके या तो अगले साल बोल देंगे बढ़ा के लेंगे। तो क्या कोई भी कॉस्ट जरूरी है सेम रहे कि लॉन्ग रन या क्या एक बियॉन्ड कैपेसिटी के बाद cost can change, cost can change. But yes, foremost property ये था वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट का कि it remains constant, per unit remains, और फिक्स्ड का था टोटल में रिमेन्स कांस्टेंट, फॉरमोस्ट प्रॉपर्टी। हाँ, इस प्रॉपर्टी में अगर छेड़छाड़ खुद करने बोल रहा है सम्स, तो हम छेड़छाड़ करके आंसर निकाले थे। सेमी वेरिएबल को ब्रेक किए थे किसमें किसमें? सेमी वेरिएबल को ब्रेक किए थे किसमें किसमें? वेरिएबल और फिक्स्ड में। वेरिएबल का क्या निकालते हैं? वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट, और फिक्स्ड का क्या निकालते हैं? Total cost. याद आ रहा है? और उसके बाद जैसे चेंजेस बोलेगा अप्लाई कर देंगे। कोई होमवर्क दिए थे क्या? नहीं दे रहे? चलो ठीक, नया नया बात चल रहा है, नया नया टाइम चल रहा है आपका, होमवर्क होमवर्क क्या लोगे सर? अभी पढ़ाइए, अभी सीख सीखना है हम लोग को। ओके, तो आपने एक एवेन्यू ऑफ कॉस्ट सीख लिया जिसका नाम था sir how to classify cost on the basis of, बताइए क्या सीखा?
नेचर, बिहेवियर, कि उनका क्या बिहेवियर रहता है। Behaviour wise cost is over, which was related to three important things. क्या सर ये बिहेवियर वाइज कॉस्ट हमें अब चैप्टर्स में काम आएगा? From the very first chapter till the last chapter काम आएगा। यानी अब कोई भी चैप्टर में ये पॉइंट आता है कि कॉस्ट चेंज हुआ है या वेरिएबल कॉस्ट इतना था तो बताओ नई कैपेसिटी का कितना, क्या आप ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करके निकालोगे? बिल्कुल। तो ये कंसेप्ट आपको from the very first chapter till the last chapter. Sir कितने चैप्टर्स है? मैंने क्या बोला, अभी आप लुप्त में रहो पूरा एकदम, मतलब एक एक एकदम जोन में चले जाओ जहां आपको लेना देना ही नहीं है इस सब बात से कि सिलेबस में कितने चैप्टर्स है, क्या क्या पढ़ना है। क्या आपको ये पर्टिकुलर ज्ञान आगे भी काम आएगा? बिल्कुल काम आएगा। तो बोलो क्लियर हो रहा है ये वाला बात? तो बेसिक्स का फर्स्ट सेशन जो मेरा रहता है which was behaviour wise cost is over. क्या आपको कितने सम्स प्रैक्टिस करवा दिए इनके ऊपर? देखो तो तीन चार कर लिए, तीन चार तो बना लिए हैं आप लोग। और मेरे ख्याल से चौथा तक जाते जाते मैंने हंड्रेड परसेंट लोगों का आंसर सेम पाया। तो मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आपको वो बात क्लियर है। क्या आपने एक बार लास्ट क्लास पढ़ के आते हो आप? नहीं तो मैं भी अभी रिवाइज करवा दिया। वैसे लास्ट क्लास में हमने सिर्फ चेंजेस सीखा था, तो जब भी चेंज बोलता है सिर्फ किसका बोलो, वेरिएबल कॉस्ट चेंज, तो वो किस चेंज के बारे में बोला है। और अगर बोलता है फिक्स्ड कॉस्ट चेंज तो टोटल में चेंज। बस ये एक एक मतलब होता है ना यूनिवर्सल ट्रुथ है जो आपको याद रखना है आगे से। बट हाँ, समझदार है, एकदम समझने वाला बात है ये वाला कि इसमें कोई रटने वाला बात नहीं है। क्या बोलो क्लियर है आपको? एक एग्जाम्पल लिए थे वेरिएबल का, बताइए क्या? एक सिंपल एग्जाम्पल लिए थे वेरिएबल का, बताइए क्या? फैब्रिक, एक वो शर्ट का एग्जाम्पल से सोचते हैं तो क्या था? फैब्रिक। और एक फिक्स्ड कॉस्ट लिए थे, बताइए क्या? रेंट। एकदम अभी मतलब ज्यादा कुछ नहीं, ज्यादा दिमाग ग्रिल नहीं करेंगे, सिंपल सिंपल दो एग्जाम्पल से समझे थे। याद आ रहा है आप लोग को ये सब बात? ये था किस वाइज कॉस्ट, बताइए वापस से, बिहेवियर वाइज कॉस्ट। अब हमें जानना है एक और टाइप से क्लासिफिकेशन जिसका नाम है एलिमेंट वाइज कॉस्ट। क्या बोले वर्ड बोलिए तो? एलिमेंट। एलिमेंट मतलब वर्ड बोलो, एलिमेंट का मतलब आप क्या समझते हो? क्या पदार्थ? एलिमेंट मतलब समझते हो ना पदार्थ, इंग्रेडिएंट्स, आप लोग बोलते हो ना कि किस चीज से हम लोग बने हैं। एग्जैक्टली कॉस्ट भी खर्चा भी तीन पदार्थ से बना है। आइए एक एक करके तीनों पदार्थ का नाम जानते हैं, ठीक है? तो हेडिंग लिखेंगे सारे बच्चे, क्या बताइए क्लासिफिकेशन किस हिसाब से आज बताइए? हाँ, एलिमेंट वाइज लिखिए, classification of cost element wise, classification of cost dash देके किस wise? Element wise. Classification of cost element wise, नीचे classification of cost element wise. कितना एरोज निकालोगे इससे भी? तीन। जानते हैं क्या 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 पदार्थ से हमारा कॉस्ट बना है। ध्यान से सुनना, बहुत ही इंटरेस्टिंग। Good afternoon everybody.
पीछे हो गया, नहीं करना है बोल रहे हैं, बोल तो दिए तुम लोग, दो बार होता है तो ठीक से बोलोगे तो एक बार में। गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी। चलो लिखिए पहला पदार्थ का नाम मटीरियल। क्या लिखे हो? मटीरियल। क्या समझते हो इस शब्द मटीरियल से आप? गलत। रॉ मटेरियल बोलते हो आप, करेक्ट, एकदम सही बोले आप, बट वो गलत है। आपको मालूम ही नहीं है इंग्लिश मतलब वर्ड मटेरियल का। एनीबडी जो ट्राई लेना चाहता है हाथ ऊपर करो। वेरी गुड, वेरी गुड। क्या बोला वो ध्यान से सुनना। आप अपने निजी जिंदगी में भी ये वर्ड यूज करते हो। बहुत मटीरियल है ये, बहुत मटीरियल है मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है? बहुत मटीरियल वर्ड का इंग्लिश मीनिंग इज इंपॉर्टेंट। पहले ये बात समझ में आया कि सबसे इंपॉर्टेंट है ये। आपने बोलते हैं ना यार ये सबसे मटीरियल चीज है, मटीरियल चीज है मतलब क्या है? ये इंपॉर्टेंट चीज है। पहले बोलो ये बात समझ में आया तो मटीरियल वर्ड का मीनिंग क्या हुआ पहले तो बताओ। इंपॉर्टेंट यानी ये क्या है? ये वो वाला एलिमेंट है जो सबसे इंपॉर्टेंट है। इस इंपॉर्टेंट मटेरियल में क्या क्या लिया गया ध्यान से सुनना। और नाम मटेरियल क्यों पड़ा? क्योंकि देखा गया एक और तरीके से ये नाम मटेरियल है, क्योंकि इसमें हम थिंग्स ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं बताओ तो? थिंग्स। थिंग्स मतलब जिस चीज को हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं। करेक्ट, यही डेफिनेशन है इसका, सुन लेना। क्या बोले? देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। अब इलेक्ट्रिसिटी महसूस मत कर लेना, छू भी नहीं सकते, देख भी नहीं सकते। सर देख रहे हैं ना लाइट, आप इलेक्ट्रिसिटी नहीं देख रहे हो, आप लाइट बल्ब्स देख रहे हो, करेक्ट। तो उसको आप मत बोल देना हम देख सकते हैं बिजली लगी है बिजली, वो सब बकवास है। 440 वोट वो सब नहीं करना है अपने को। तो अपने को ये समझना है कि मटेरियल मतलब वो वो चीजें जिनको क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस। सर वैसे तो वो सब चीज हम अपने कलीग्स के साथ भी कर सकते, नॉन लिविंग थिंग्स। अच्छा एक और कंडीशन क्या लगा है? Non living things. Living things वाले जन जिनको आप वो कर सकते हो उनको यहां नहीं लेंगे, उनको हम नया कैटेगरी बना देंगे एक और, ठीक है, आएगा वो भी, बट पहले बोलो आगे क्या बोला बताइए, पहले क्या बोला बताइए। नॉन लिविंग थिंग्स जिनको छू सकते हो, महसूस कर सकते हो और देख सकते हो, एग्जैक्ट यही डेफिनेशन है। बट अब इसको इंग्लिश में बाद में सीखेंगे, अभी समझना चालू करो। पहला मटेरियल वर्ड का मीनिंग जल्दी से बताइए क्या बताया? इंपॉर्टेंट। और दूसरा मटेरियल वर्ड का मीनिंग कुछ things, not living things, non living things जिनको छू सकते हैं, देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। बहुत सही सर, महसूस कर रहे हैं हम लोग, ठीक। तो ये जो पर्टिकुलर चीज मैंने आपको बोला ये किसमें आता है बताइए? मटेरियल। वही वही चीज नॉन लिविंग की जगह क्या हो जाए, बोलो लिविंग थिंग्स। अब उनका आप सर्विस। उनका क्या लेते हैं हम? सर्विस रेंडर करते हैं। ये तो क्या है? गुड्स, और वो क्या है? Service provider. तो जो भी सर्विस अपने वर्कर्स का लेते हैं कोई काम को बनाने में, अरे वर्कर बोला है यार, क्या तुम लोग, वर्कर लोग का कोई भी सर्विस, कोई भी एम्प्लॉय का सर्विस जो हम काम करने वक्त यूज करते हैं उसको क्या बुलाते हैं बताइए? Next element is called labour. क्या वर्ड आया बताइए? लेबर। क्या ये दो एलिमेंट क्लियर है सबको? पहला क्या बोला बताइए? मटेरियल, और दूसरा सबको लग रहा था कि ये दोनों के अंदर ऑलमोस्ट सब चीज आ गए, बट अब जो भी बच गए उनको क्या बुलाते हैं मालूम? एक्सपेंसेस। क्या बुलाते हैं बताइए? एक्सपेंसेस। वापस से क्या बुलाते हैं बताइए? एक्सपेंसेस का कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का डेफिनेशन सुनना। All those cost which are not material and labour are called expenses. ये डेफिनेशन है, ये इन्वर्टेड कॉमा में डेफिनेशन है। क्या बोले? All those cost which are not material and labour are called, मतलब जो भी खर्चे को मैं मटेरियल घोषित नहीं कर पा रहा हूं, जो भी मटीरियल खर्चों को मैं लेबर घोषित नहीं कर पा रहा हूं, वो झक मार के किस में आ जाएंगे? एक्सपेंसेस में। एग्जाम्पल, इस जगह का भाड़ा, एक मिनट, महसूस कर सकते हो, देख सकते हो, छू सकते हो, रेंट को छू सकते हो, छू के दिखाओ, जगह को छू सकते हो, रेंट को तो नहीं छू सकते। बिल्डिंग अगर यही बोलता, खरीदा हुआ प्रॉपर्टी होता तब बात अलग है, बट क्या अभी मैंने क्या बोला? रेंट। क्या रेंट को आप कुछ भी कर सकते हो ये सब? नहीं सर। अच्छा, क्या ये लिविंग या ये लेबर है क्या रेंट? तो ये क्या हो गया बताइए? ये एक्सपेंसेस हो गया, ना तो मटेरियल ना तो, अच्छा वही इलेक्ट्रिसिटी छू सकते हो, देख सकते हो, नहीं, कुछ नहीं कर सकते। और क्या ये लेबर भी है? नहीं। तो ये क्या बन गए बताइए? एक्सपेंसेस। तो एक्सपेंसेस जानना कैसे होता है? पहले क्या उसको प्रूफ करना होगा कि वो मटेरियल नहीं है और वो लेबर नहीं है, हेंस वो क्या है? यही डेफिनेशन है उसका, यही डेफिनेशन है उसका। तो एक्सपेंसेस मतलब सिंपली खुदरा खुदरी आइटम उधर चला जाएगा, यानी जो मटेरियल है मटेरियल हो गया, जो लेबर है वो लेबर हो गया। जिनको हम ना मटेरियल बोल पा रहे हैं ना लेबर बोल पा रहे हैं, उनको हम आपसे क्या बुलाएंगे? एक्सपेंसेस। एक बच्ची एक वर्ड बोली थी ओवरहेड्स, मैंने मना कर दिया उसको बोलने, मैंने वापस से बोल रहा हूं, मैं वर्ड क्या बोला आपको? एक्सपेंसेस, ओवरहेड नहीं बोला। तो करेक्ट वर्ड क्या है बताइए? एक्सपेंसेस। क्या एक बार तीनों एलिमेंट क्लियर है? और एक तरीके से समझ में आया तीसरा में जाके एंड क्यों हुआ?
अभी बताए एक्सपेंसेस में क्या आ जाएंगे? सभी बाकी जो उन दोनों में नहीं है, और खर्चा टोटल अब तीन ही हुआ। क्या क्या बताइए? मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस। हजम हुआ क्या ये वाला बात? एक बार मीनिंग क्लियर है, कुछ लिखना नहीं है, सिर्फ एक बार एग्जाम्पल के तौर पे अब समझेंगे। क्या डन है आप लोग को बात? करेक्ट सर। आइए एक शर्ट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की ओर चलते हैं, और जैसे हम पहले एग्जाम्पल पहले दिन से ले रहे हैं तो मैं उसी को कंटिन्यू कर रहा हूं, जिससे अपने आज कॉस्ट को एक नए नजरिए से देखेंगे, which is what element wise. ठीक है, मेरे को डायग्राम बनाने देना, मेरा डायग्राम बहुत अच्छा है, आप लोग जानते हो, तो प्लीज नोटिस करिएगा हम क्या कर रहे हैं। हम्म, क्या बनाया है ये? अच्छा ठीक है, हाँ बोल रहा है पेड़ बनाया है, पगला है। बगल में वो हम लोग बनाते थे ना बचपन में सर, एक घर एक पेड़ और रास्ता निकल रहा है उसके गेट से, गेट से ही रास्ता निकलता है, मतलब सीधा गेट खुलते ही रास्ता चालू। कोई बोलेगा कहां घूम रहे हैं? रास्ते में घूम रहे हैं। मतलब गेट खुलते ही अपने यहां से ऐसे रास्ता और बना देते थे कि भाई ऐसे जाना है तेरे को। नहीं रुको ना, शांति, सुनना ना प्लीज, बातचीत नहीं, सुनो ना प्लीज, बातचीत नहीं। मैंने तीन चीजें बनाई हैं। पहला आपको क्या लग रहा है बस इतना बताना एक बार। ऐसी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, शर्ट बना रहा है बेचारा, तो आपको क्या लग रहा है, क्या है? फैक्ट्री लगा आपको? बिल्कुल सही लगा, वाह वाह सर, ये हमारा घर जैसा है। तुम्हारा घर अगर ऐसा होता है तो तुम वो पोर्ट्रेट वाले ही जिंदगी में जिए हो। बोलिए ये क्या बनाया मैंने, बताइए? फैक्ट्री। फैक्ट्री में क्या काम होता है सर? फैक्ट्री में मेन प्रोडक्शन होते हैं, यानी प्रोडक्शन रिलेटेड काम सारे फैक्ट्री में होते हैं। अच्छा लगा ये बात, यानी factory consist of all what, बताइए? Production related work, work is done in factory, correct. अगर मैं शर्ट मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहा हूं तो शर्ट को बनाना, शर्ट के फैब्रिक को सीलना से लेके अल्टीमेटली पैकिंग करने तक का काम कहां होता है बताइए? फैक्ट्री में होता है। करेक्ट एवरीबॉडी? ठीक। तो ये बगल में मैंने क्या बनाया मालूम? ऑफिस, जहां पे सारे आप लोग बैठे होंगे। कौन?
सीए। वाह, अभी से बोलने लग गए। हाँ, ज्यादा कॉन्फिडेंट नहीं हो कुछ। आप लोग कौन हो? CA. Yes yes yes, aspirant ही सही, बट जल्दी बन जाओगे। तो जब बनोगे तो आप लोग कहाँ बैठोगे? कंपनी के ऑफिस में। आप कोई कंपनी के मैनेजर होंगे या कोई सीईओ होंगे, सीएफओ होंगे, जो क्या बना रहे होंगे, कंपनी का डिसीजंस ले रहे होंगे, या कंपनी के कई डेटा को आप प्रेजेंट कर रहे होंगे किसी के आगे। तो ये जो पर्टिकुलर ऑफिस डिपार्टमेंट है, यहाँ पे सारे एडमिन रिलेटेड काम हो रहे होंगे। क्या कि भाई जो प्रोडक्शन को हेल्प कर रहा है और जो सेल्स में भी हेल्प कर रहा है, सारे डेटा मैनेजमेंट का काम यहां हो रहा होगा, जिसको मैंने एक वर्ड बोला, क्या बोलिए तो? एडमिन रिलेटेड वर्क। क्या बोला? एडमिन। एडमिन मतलब का फुल फॉर्म जानते हो? एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड वर्क। तो भैया ऑफिस में क्या होता है ऑल बताइए? एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड वर्क। फिर मैंने एक छोटा सा और चीज बनाया, देखिए आप क्या है वो, वो इसके एकदम बगल में है। कौन है वो मालूम? ये एक वेयर हाउस है, या ये एक डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है, या बोल लो यहां पे वो सेल्स डिपार्टमेंट वाले लोग बैठते हैं। क्या बैठ, कौन बैठते हैं? जो क्या आपका सेल्स में मदद करते हैं। अच्छा, इसमें लोग भी आ गए, और ये क्या हो गया एक तरीके से जो आपने वर्ड बोला ना स्टोर, मैंने उसको करेक्ट किया। क्या बोला सुना थे? वेयर हाउस। स्टोर वर्ड नहीं बोला, क्या बोला? स्टोर नहीं बुलाते, क्या बुलाते हैं? वेयर हाउस। अरे सुने ना, गोडाउन। अरे जेठालाल पीछे रहता है ना, उसका बुलाता है ना वहां पे। हाँ, बबीता जी जब आती है वो वहीं बैठता है, वो मेन दुकान में नहीं रहता, बोला वहां भेज दो उसको, पता नहीं क्यों। बट एक होता है ना कि अपने लोग गोडाउन जानते हैं और एक क्या होता है बताइए, मेन डिपार्टमेंट, स्टोर डिपार्टमेंट। तो हम अभी किसका बात कर रहे हैं सर? गोडाउन का, जहां पे सेल्स डिपार्टमेंट वाले लोग बैठे हैं। यानी ये किससे रिलेटेड बोल रहा हूं बताइए? सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड। तो यहां सारा वही काम हो रहा है, किससे रिलेटेड बोलो? Sales and distribution related, distribution related work. क्या बोलो? ये तीन काम समझ में आया आपको, तीन चीजें समझ में आई आपको। आपको ये बनाने का दरकार नहीं है, बट ये तीन डिपार्टमेंट लिखने का दरकार है। बना रहे हो तो बहुत सुंदर, बट क्या लिख पाओगे? कौन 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 बताइए? तीन जन, क्या क्या क्या? फैक्ट्री, अगला क्या? ऑफिस, तीसरा क्या? सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन चैनल। क्या डन है बात? लिखिए प्लीज, और एरो निकाल निकाल के जो मैंने लिखा है वो लिखिए। डायग्राम आपसे नहीं बनेगा, नहीं बन पाएगा, बट अच्छा बनाएगा। चलो आज लग गया बाजी, लगा, चल बना फटाफट एवरीबॉडी। ले हम तो धुआं भी निकालेंगे, कलकत्ता में अब धुआं निकालना मना है, ये करो, मिलना क्लास के बाद। हाँ बोलिए everybody, factory, office, sales and distribution channel, क्या क्या काम रिलेटेड है सब लिखेंगे।
लिख लिया एवरीबॉडी? अरे ड्राइंग बना रहे हैं। रेडी? अरे यार बहुत बदमाश, स्केल पेंसिल और निकाल रहा है, पगला अगला गया है। रेडी? अब हो गया, बस लिख लिए factory, office, sales and distribution channel, everybody done. Last क्या काम करने बोल रहे थे आप लोगों को, बताओ तो। जबरदस्त, परफेक्ट पिक्चर, करेक्ट। <laughs> बोलता आईपैड के कारण हुआ, चल गजब। अब अब नाप मत कि एक हाथ बड़ा है एक सब तुम लोग का सोचो मत। ये क्या बनाया बताइए? शर्ट का मैन्युफैक्चरिंग। और तो मैन्युफैक्चर कर दिया मैंने एक शर्ट। ध्यान से देखना, मैन्युफैक्चर करते वक्त लगा लगा क्या था शुरुआत में? सबसे पहले क्या लगा? फैब्रिक लगा होगा। फिर देखिए बटन वटन भी बनाया है आदमी, है कि नहीं? बटन वटन कुछ और पीसेस भी लगा जो उसको पूरा कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद क्या ये पैक भी होगा, एक डब्बे में जाएगा पूरा बीच बीच में। ऐसा जानते हो जब आता है एक तो पेपर जैसा बीच में रहता है ताकि वो सिलन ना पड़े, मतलब गंदा ना हो वो कपड़ा। और उसके बाद क्या रहता है उसके ऊपर एक डब्बे में बंद करके और आता है, एक प्लास्टिक में आता है, या तो कुछ ना कुछ पैकिंग किया हुआ रहता है उस पर, करेक्ट? मंगाते हो ना आजकल ऐसे ही, या बाजार में भी जाके खरीदते हो तो एक लास्ट में देता है ना आपको पैकिंग करके, बिल्कुल। तो ये हो गया मेरा, किसका बात कर रहा हूं बताइए? शर्ट मैन्युफैक्चरिंग का। अच्छा ये ऐसे ही मेरे तरह जादू की तरह बन गया होगा कि कोई बनाया होगा उसको, जैसे अभी हम बनाया वैसे कोई लेबर काम कर रहा है इसके ऊपर जो इसको बना रहा है। और उसके बाद ये अल्टीमेटली इनकी अकाउंटिंग हो रही है, इनका एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है कि इनको कितने पे बेचना है वगैरह वगैरह। और अल्टीमेटली सेल्स डिपार्टमेंट क्या काम कर रहा है बताइए? बेचने के काम कर रहा है। करेक्ट एवरीबॉडी, इतना बात क्लियर हो रहा है? यहाँ पे कुछ मटेरियल रिलेटेड खर्चा बोल सकते हो, इससे रिलेटेड एग्जाम्पल्स दे सकते हो, बताओ। मटेरियल रिलेटेड खर्चा, वेरी गुड। फैब्रिक, और बोलो बटन्स का खर्चा, और बोलो। अच्छा थ्रेड्स बोले बच्चे, वो सिलाई करते वक्त जो, अच्छा पैकिंग मटेरियल बोली, चलेगा। अच्छा मशीनरी, अरे गजब, क्या बोला बच्चा सुनना, मशीनरी। एक और बात करते हैं, सुने हैं अभी तुम लोग एसेट भी पढ़ रहे हो।
सुने हैं, एसेट भी पढ़ रहे हो। एसेट क्या पूरा का पूरा खर्चा होता है कि उसका लॉन्ग पीरियड में काम चलता है? करेक्ट, सुने हो ना? तो it should be amortized during the economical life of its, correct everybody? तो बताओ आप मेरे को, क्या मैं पूरा का पूरा मशीन कॉस्ट लेता हूं कि मशीन का उस साल से रिलेटेड वेयर एंड टेयर लेता हूं? याद है ना, आप लोग सुने हो ना, वेयर एंड टेयर लेते हो तो तुम लोग, तो वो वो किस में आएगा? सोचते हैं, सोचते हैं। बच्चा कुछ बोला मशीन, मैंने मशीन मना क्यों किया समझ में आया? आप सुने हो ना, कैपिटल होता है वो, तो क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो मैं अभी खर्चा का बात कर रहा हूं, तो मैं लूंगा सर जरूर मशीन का कॉस्ट, बट क्या पूरा लूं कि कुछ पार्ट लूं? अच्छा, अब कुछ पार्ट ले रहा हूं तो क्या उसको देख सकते हो, छू सकते हो, महसूस कर सकते हो? नॉन लिविंग थिंग है, बट क्या वो चीज को आप छू सकते हैं, देख सकते हैं? नहीं। क्यों? आपने पूरा मशीन नहीं लिया, क्या लिया? मशीन का रेगुलर वियर एंड टीयर। क्या आप वियर एंड टीयर को महसूस कर सकते हो, देख सकते हो? नहीं। तो बताओ वो किस में जाना चाहिए? मटेरियल में जाएगा, लेबर में जाएगा कि एक्सपेंसेस में जाएगा? Very good. तो मशीन को लेके जो मन में डाउट आया कि सर मशीन भी तो मटेरियल होना चाहिए आपके डेफिनेशन के हिसाब से, बिल्कुल, बट वो कितने पीरियड में राइट ऑफ होता है sir? Long period, over its economical life of the usage. तो अपने तो एक साल या एक पीरियड का खर्चा निकाल रहे हैं, तो वहां पे हम पूरा मशीन का खर्चा नहीं लेता, प्रपोर्शनेट खर्चा लेता है। और अब तब तो वो मशीन नहीं हुआ, वो क्या बन गया बताइए? डेप्रीसिएशन। आप उसको क्या बुलाते हो? डेप्रीसिएशन। क्या डेप्रीसिएशन को मटेरियल में लिख सकता हूं? क्या लेबर में लिख सकता हूं? तो क्या कहां बचा, कहां? एक्सपेंसेस। तो अच्छा एग्जांपल दिया तुमने कि सर जो प्लांट एंड मशीनरी इसको बना रहा होगा, केवल आदमी लोग थोड़ी लग रहे होंगे, कहीं मशीन से गुजर रहा होगा। अरे घर पे भी वो सिलाई मशीन में मम्मी बनाती है, तो वो जो मशीन से गुजर रहा है उस समय जो मशीन यूज हो रहा है उसका खर्चा हम किस में लेंगे? एक्सपेंसेस में लेंगे। Very good. और बताओ, और बताओ, इस शर्ट बनाने में क्या लग रहा होगा? बोलो ना, बोलो ना। जो आदमी इनको असेंबल कर रहा होगा, जो आदमी उस मशीन में स्टिचिंग के लिए डाल रहा होगा, क्या नहीं लगता आपको? लग रहा है। अच्छा, मशीन कई बार मालूम है रिपेयर मांगता है। जैसे घर में भी सिलाई मशीन में देखे हो, मम्मी थोड़े थोड़े देर में ना उसका वो पहिया ठीक से चले ऑयल डालती है, है कि नहीं? उसमें ग्रीस कई बार अपने बोलते हैं ना कि जम गया थोड़ा ग्रीस डाल दो उसमें। या साइकिल में भी अपने जब वो पहिया घुमाना होता है तो अपने को चाहिए होता है ना कि स्मूथ रन के लिए अपने थोड़ा थोड़ा लुब्रिकेंट ऑयल्स डालते रहते हैं। तो ये जो हम डालते हैं ऑयल्स, ये पार्ट भी क्या मटेरियल हुआ? क्या ये मटेरियल है? बोलिए ना, क्या ये मटेरियल है? कैसे मटेरियल है? देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, नॉन लिविंग थिंग है, यस। बट शर्ट में डायरेक्टली दिख नहीं रहा है, शर्ट में डायरेक्टली याद रखना सारा बात जो मैं अभी बोल रहा हूं, शर्ट में डायरेक्टली दिख नहीं रहा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। और सर क्या बोला आपने? अरे ये सब मेजर करने के लिए स्केल, पेंसिल, पेन रखा हुआ होगा वहां, इंची टेप होगा वहां, सही बोल रहा है कि नहीं? क्या वो सब भी मटेरियल हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। बट सर शर्ट में दिख नहीं रहा है, हेल्प आ रहा है शर्ट बनाने में। अच्छा लगा वर्ड, हेल्प आ रहा है शर्ट बनाने में। ओके ओके, अभी तक आप फैक्ट्री में चल रहे थे, फैक्ट्री के वर्कर लोग बैठे हैं। अच्छा वर्कर लोग को देखने के लिए भी तो कोई एक रहता है ना, जिसको क्या बुलाते हो आप? सुपरवाइजर, जो फैक्ट्री में घूमता रहता है, चाबुक नहीं मारता, वो वाला मत देखना कि चाबुक मारेगा ये ठीक से काम कर, वो देखता है, बोलता है, सुन, समझाता है, कर ले ठीक से काम। बट तुम लोग सुनते तो हो नहीं, वही बदमाशी करोगे। तो वही वो समझाने के लिए कि भाई सब लोग ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, कौन चलता रहता है एक फैक्ट्री में। अच्छा फैक्ट्री के बाहर भी एक रहता है, क्या बोलते हैं उसको? वॉचमैन, चौकीदार, जो देख रहा है ना काम ठीक से हो रहा है कि नहीं, क्या कोई उल्टा फुल्टा लोग आ तो जा नहीं रहा है। करेक्ट एवरीबडी? ठीक, आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही फैक्ट्री का रेंट लग रहा होगा, और इस फैक्ट्री का क्या लग रहा होगा? इलेक्ट्रिसिटी लग रहा होगा। कई ऐसे खर्चे अब दिमाग में आने लग गए। जैसे ही एक एग्जाम्पल लिया शर्ट मैन्युफैक्चरिंग, इसका एग्जाम्पल लिया shirt manufacturing, best example to take on costing, understanding costing. क्या डन है बात आप लोग को? आते हैं बगल वाला डिपार्टमेंट में, कौन सा डिपार्टमेंट है, क्या कर रहे होंगे, कौन बैठे हैं यहाँ? अच्छा उनका क्या है, उनको क्या दोगे? सैलरी। क्या वो भी एक लेबर कॉस्ट हो गया? बिल्कुल। क्या वो भी एक लेबर कॉस्ट हो गया? बिल्कुल, क्योंकि उनको हम क्या पे कर रहे होंगे। अच्छा वो लोग केवल ऐसे ही बैठे हैं कि वहां पे लाइट पंखा चला के रखे हैं, तो क्या वहां भी इलेक्ट्रिसिटी लग रहा है? क्या उसका भी रेंट लग रहा है? वो सब क्या हो गया? एक्सपेंसेस। वो सब क्या हो गया? अच्छा और बात करते हैं, क्या उन लोग सिर्फ दिमाग में सब काम कर रहे हैं कि उन भी, उनके पास भी पेन, कॉपी, स्केल सब दिया हुआ है, कुछ प्रोडक्ट्स भी दिए हुए होंगे जिनके थ्रू वो उस पर, अच्छा कैलकुलेटर तो हाथ में होगा उनके, है कि नहीं? कंप्यूटर होगा उनके हाथ में, चलो कंप्यूटर एक लॉन्ग थिंग हो गया, बट जो स्मॉल खर्चे, कैलकुलेटर, पेन, जिनके थ्रू वो सारे असेसमेंट्स कर रहे हैं, कॉपी, किताब, सब चीज क्या है बताइए उनके लिए एक क्या है? मटीरियल। यानी डिपार्टमेंट वाइज मैं बता रहा हूं आपको, सारे खर्चे डिपार्टमेंट वाइज भी लगते हैं। क्या फैक्ट्री में भी तीनों खर्चा लगा? कौन सा बताओ? मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस। नेक्स्ट, ऑफिस में भी तीनों खर्चा लगा, क्या क्या? मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस। ठीक ठीक ठीक। लास्ट कौन सा डिपार्टमेंट? सेल्स डिपार्टमेंट। क्या सेल्स डिपार्टमेंट में भी मैनेजर्स होंगे? अच्छा एक वो door to door sales manager होते हैं, मालूम है? आजकल आना बंद कर दिए, अपने भगा देते हैं, वरना पहले आते थे घर में घंटी बजाते थे, अरे पेन ले लीजिए, अरे ये ले लीजिए। आजकल वो सब सिस्टम नहीं होता। क्या सेल्स मैनेजर होते हैं? अच्छा सेल्स टीम क्या एडवर्टीजमेंट खर्चा करता है? हाँ, अगेन देख सकते हो, छू सकते हो? नहीं, महसूस नहीं कर सकते एडवर्टीजमेंट को आपकी, वो कैसे लग रहा है। आ, अच्छा इलेक्ट्रॉनिक, आजकल तो क्या होता है ई मार्केटिंग, क्या समझ पाते हो कैसे हो रहा है? नहीं, बस लग रहा है। बोलते हैं ना पैसा फूक दिए उसमें, ऐसे बोलते हो रहा है। आप किसी को पूछते ना क्या बोलते हैं, पैसा फूक दिए। फूकते थोड़ी है भाई, फूकते तो कुछ और है, बट ये लोग बोलते हैं फूक दिए, मतलब पैसा फूक दिए। तो पैसा फूकना नहीं बोलते, बट हाँ पैसा इन्वेस्ट करते इसमें भी। तो ये भी क्या है, ना मटीरियल ना लेबर, तो किसमें चला जाएगा?
बोलो क्लियर हो रहा है बात? क्या सेल्स डिपार्टमेंट वाले लोगों को भी कुछ मटेरियल्स दिए हुए हैं? क्या उनका भी कुछ ना कुछ हाथ में कैलकुलेटर और पेन कॉपी सब चीज पड़ा है उनके पास, फर्नीचर्स है उनके पास, तो उसका डेप्रिसिएशन भी आएगा, और अगर शॉर्ट टर्म का है तो मटेरियल हो जाएगा। तो ये जो सारे एग्जाम्पल मैंने डिपार्टमेंट वाइज दिया, आपको नहीं लगता ये सब अब डिपार्टमेंट वाइज भी इनकर हो सकते हैं? क्या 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 थे ये सब? ऊपर तीन नाम थे, क्या बताइए? Element wise cost, what? Material, labour and expenses. मेरा आपसे सवाल, मैंने जितना एग्जाम्पल अभी तक दिया इनमें से कुछ खर्चे डैश इन नेचर है और कुछ खर्चे डैश इन नेचर है। मैं नाम बोलना दो, डायरेक्ट इन नेचर और एक इनडायरेक्ट इन नेचर। यानी कुछ ऐसे खर्चे हैं जो डायरेक्टली रिलेटेड टू प्रोडक्शन है और कुछ ऐसे हैं जो इनडायरेक्टली रिलेटेड टू प्रोडक्शन है। अच्छा लगा वर्ड? वापस से मैंने प्रोडक्ट नहीं बोला, ध्यान से सुनो वर्ड, मैंने क्या बोला? प्रोडक्शन। मैंने बोला, अगेन बोल रहा हूं, इनमें से कुछ खर्चे क्या है डायरेक्टली रिलेटेड टू प्रोडक्शन और कुछ खर्चे इनडायरेक्टली रिलेटेड टू प्रोडक्शन। मेरा आपसे सवाल नंबर वन, देखते हैं कितने बच्चे राइट बोलते हैं। डायरेक्ट खर्चे सिर्फ कौन से डिपार्टमेंट में लग रहे होंगे? पढ़ लो, मैंने सारा चीज लिखा है यहां, जितना नोट्स लिखाया है अभी तक, अभी तक उससे आंसर आ जाएगा। जितना नोट्स अभी तक लिखाया है उससे आंसर आ जाएगा। डायरेक्ट एक्सपेंस का या डायरेक्ट कॉस्ट का डेफिनेशन अभी बोला मैंने, क्या बोला डायरेक्ट कॉस्ट का definition? Those cost which are directly attributable, relatable to what? बोलिए production. What do you mean by attributable भैया? आप ट्रेस कर सकते हो, आप बता सकते हो कि देखिए ये इसके लिए लग रहा है, देखिए इसके बनाने के लिए लगा। तो ये सब खर्चों को हम क्या बुलाते हैं बताइए? Direct cost. Like like button, क्या ये चार बटन लगा इस शर्ट को बनाने में? क्या ढाई मीटर का कपड़ा लगा होगा इस शर्ट को बनाने में? क्या दो लेबर मिलके इसमें काम कर रहे होंगे? हाँ, ये सारे खर्चे क्या हो गए एक तरीके से डायरेक्ट। बोलो बात समझ में आता है आपको? वापस से क्या क्या बोले बताइए। डायरेक्ट एक्सपेंस का डेफिनेशन कैसा लगा? डायरेक्ट कॉस्ट का बोलो, those cost which are directly attributable, और वर्ड्स है एट्रीब्यूटेबल का ट्रेसेबल। ट्रेसेबल मतलब आप ट्रेस कर सकते हो कि देखिए इसके लिए लगा होगा। समझ में आता है word traceable to the product की प्रोडक्शन। तो according to this definition direct cost are only incurred in dash department, factory department, यानी ऑफिस और सेलिंग के चाहे कोई भी खर्चे हो, मटेरियल हो, लेबर हो, चाहे एक्सपेंसेस हो, वो सब क्या हेल्प कर रहे हैं इनडायरेक्टली। अच्छा मैंने ये क्या बोला क्या कि वो शर्ट का खर्चा नहीं है? मैंने क्या बोला?
मैंने क्या बोला? प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है, है तो अल्टीमेटली ये सब ही शर्ट का खर्चा है। क्या तुम्हारा सैलरी भी वो शर्ट बेच के ही कमाएगा? क्या तुम्हारा सैलरी भी वो शर्ट बेच के कमाएगा? सेल्स मैनेजर का सैलरी भी वो सेल्स करके कमाएगा, और वो वर्कर का जो वेजेस है वो भी वो तुम्हारे जितने भी से, सेल्स होंगे किसका, शर्ट्स का, उससे ही कमाने वाला है। यानी these all cost are to be ultimately absorbed from, बोलिए, sale of shirts. But relation भी तो जानना है, कान ऐसे पकड़े थे कि कान ऐसे पकड़ के लगा है। बताइए, direct cost are those cost which are directly attributable to the production, therefore they are only incurred in factory. Correct? एक एग्जांपल दे रहा हूं, बताना ये कहां जाना चाहिए तब। तो इनडायरेक्ट का डेफिनेशन सिंपल, बहुत अच्छा है ये तो, बहुत अच्छा है कॉस्ट का और कई चीज का ये एक बहुत आसान बात होता है। जैसे आप पढ़े हो ना कंपनीज एक्ट में भी, पब्लिक और प्राइवेट का definition, public company are those company which are not private. अरे वाह, ये तो गजब गजब डेफिनेशन है। तो यही चीज यहां पे भी है, इनडायरेक्ट का ऐसे ही आ जाएगा यदि डायरेक्ट आता है तो। एग्जाम्पल ले रहा हूं, फैक्ट्री में जो वो सुपरवाइजर घूम रहा है, फैक्ट्री में जो वो सुपरवाइजर घूम रहा है, एक बार डायरेक्ट कॉस्ट का मतलब सोच लेना, और उसके बाद इस सुपरवाइजर का जो सैलरी है वो डायरेक्ट इन नेचर हुआ कि इनडायरेक्ट इन नेचर हुआ, बता देना। अच्छा लगेगा तो बताना, मजा आ जाएगा आज सोचोगे तो। थोड़ा आज ग्रिल करते हैं अपने आप को। सुपरवाइजर का सैलरी, ठीक, कितने लोग बोल रहे हैं indirect in nature, indirect in nature, indirect in nature. बाकी क्या ये मानूं डायरेक्ट इन नेचर की अभी भी अध किचरे हो? नहीं ना, डायरेक्ट सोच रहे हो। आंसर इज इनडायरेक्ट, एकदम सही। क्या आप सुपरवाइजर का सैलरी ये बोल सकते हो ये इस शर्ट बनाने के लगा है या इतना शर्ट बनाने के लगा? वो तो क्या देख रहा है, काम कैसे हुआ। We can not directly attribute कि भैया ये दस शर्ट बना तो ये सुपरवाइजर का सैलरी लग रहा है। सुपरवाइजर तो सिर्फ क्या कर रहा है, काम होते हुए देख रहा है। अब उसमें दस शर्ट बन रहा है कि पंद्रह शर्ट बन रहा है कि दो शर्ट बन रहा है, उस बात से उसको लेना देना नहीं है। करेक्ट बात। बट ये मत बोल देना अल्टीमेटली क्या मैंने सुपरवाइजर का सैलरी ये बोला कि मैं उस प्रोडक्ट के कॉस्ट में नहीं लूंगा, ये बोला? क्या बोला, क्या बोला? लगा तो है प्रोडक्ट के लिए ही, बट डायरेक्टली नहीं, किस तरीके से, इनडायरेक्टली। अबे वसूलेगा तो हम एक एक पैसा शर्ट बेच के, बट हाँ ये डायरेक्ट ना लग के कैसे लगा था, इनडायरेक्टली। बोलो बात समझ में आ रहा है? यानी एक और लाइन बोल रहा हूं, क्या फैक्ट्री के सारे खर्चे डायरेक्ट ही होंगे जरूरी है? यानी क्या फैक्ट्री में भी इनडायरेक्ट कॉस्ट हो सकते हैं? लाइक याद है जो मशीन चलाने के लिए लुब्रिकेंट ऑयल लग रहा था, क्या वो मटेरियल है? हाँ मटेरियल है, बट क्या वो डायरेक्ट है कि इनडायरेक्ट है? इनडायरेक्ट है। और लग कहाँ रहा है? फैक्ट्री में। यानी फैक्ट्री एक ऐसा जगह है जहां दोनों खर्चा लगता है। क्या क्या बताइए? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। बट बाकी दोनों डिपार्टमेंट में सिर्फ कौन सा खर्चा होता है? Indirect in nature. बोलो बात समझ में आ रहा है आप लोग को? पक्का एवरीबॉडी? बोलिए। रेंट ऑफ फैक्ट्री बताइए, रेंट ऑफ फैक्ट्री क्या उसको इस बात से लेना देना है कितने शर्ट्स बन रहे हैं? नहीं, तो वो क्या हो गए? इनडायरेक्ट। और डायरेक्ट हो कि इनडायरेक्ट हो, वो बात अब कैसे समझोगे? डायरेक्ट का डेफिनेशन से। क्या था डायरेक्ट का डेफिनेशन? बोलिए, the cost which are directly attributable और traceable to the production process. As a नौसिखिया, as a nomad, as a normal being, एक एज अ इरेशनल पर्सन, कई बच्चे, हाँ लेमैन, कई बच्चे ये सोचते हैं, जो अभी कई बच्चे यहाँ सोच रहे हैं, मैं लाइन बोलूंगा ना तुरंत बोलेंगे हाँ, डायरेक्ट मतलब वो वेरिएबल हो गया जो कल तक पढ़ा रहा था, डायरेक्ट मतलब वो हो गया जो वो कल तक पढ़ा रहा था, और इनडायरेक्ट मतलब वो हो गया जो वो फिक्स्ड कॉस्ट कल तक पढ़ा रहा था। क्या बोला मैं अभी समझ में आया? कभी भी इन दोनों के बीच में रिलेशन ढूंढने मत लग जाना। मैंने कहीं नहीं बोला वेरिएबल का डेफिनेशन क्या था, एक बार बताओ तो। ये था डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल की क्या था? क्या था? जो पर यूनिट, बोलिए, जो पर यूनिट कांस्टेंट रहता है, जैसे जैसे यूनिट बढ़ेगा कॉस्ट प्रोपोर्शनेटली बढ़ेगा। एक सिंपल एग्जांपल से समझाना चाहता हूं, ध्यान से सुनने का कोशिश करना। लेबर का सैलरी, क्या बोले? लेबर का सैलरी, जो वर्कर शर्ट बना रहा है, मैंने उनको बोला तुम एक शर्ट बनाएगा, मैं तुमको हर शर्ट का पचास रुपया दूंगा। कितना दूंगा? पहले एक बात बताओ, जज करने के लिए कि ये डायरेक्ट है कि इनडायरेक्ट, क्या देखोगे? क्या देखोगे कि वो उस प्रोडक्ट के लिए या प्रोडक्शन प्रोसेस में डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है कि नहीं? बताओ, क्या ये वर्कर का सैलरी जो हम दे रहे हैं डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है, हाँ या ना? है कि नहीं? क्यों? वो क्या कर रहा है? शर्ट बना रहा है। तो शर्ट बना रहा है तो हमको मालूम है वो कितना शर्ट बना रहा है, तो हम उस लेबर का सैलरी क्या कर सकते हैं बताइए? डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल टू दी, बोलिए, प्रोडक्शन। इसीलिए ये किसमें आएगा? Direct cost. अब एक नया दुनिया है जो कैसे क्लासिफाई करता है कॉस्ट को, बोलिए ना, variable versus fixed, variable versus. तो don't try to relate this two points. मैं बचपन में मैं खुद कंफ्यूज होता था कि भाई ये डायरेक्ट और वेरिएबल सेम ही हुआ क्या? आपको भी पता नहीं आज तक था कि नहीं, मेरे तो दिमाग में बहुत डाउट्स आते थे और मैं ये सब चीज क्लियर करने की ओर निकल जाता था कि भाई ये क्या मतलब क्या हुआ।
तो पहले बताओ डायरेक्ट कॉस्ट को कैसे देखते हैं, ये समझ में आ गया? अब किसके बारे में बात कर रहा हूं, एक नया दुनिया, क्या बताइए, वेरिएबल है कि फिक्स्ड? उसको इस बात से लेना देना ही नहीं है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट से। बताओ मैंने कैसे खर्चा बोला था, याद करो, एक यूनिट बनाने का कितना देंगे उसको? पचास। हर शर्ट बनाने का कितना देंगे? तो अगर चार शर्ट बनाएगा तो दो सौ। तो बताओ ये कॉस्ट, ये वाला वेजेस जो मैं उसको पे कर रहा हूं, अब मैं अगर भूल जाऊं एक बार डायरेक्ट इनडायरेक्ट, सिर्फ किससे क्लासीफाई करूं, फिक्स्ड और वेरिएबल में, तो कौन सा हो गया? वेरिएबल कॉस्ट। कैसे बोला इस बार आपने ये वेरिएबल? क्या आपने कुछ ट्रेसेबिलिटी का बात किया कि आपने पर यूनिट कॉस्ट देखा? पर यूनिट कॉस्ट देखा जो कि सेम है, इसीलिए आपने क्या बोल दिया ये। तो दोनों को देखने का नजरिया ही अलग है। तो ये मत बोलना कि भैया डायरेक्ट और वेरिएबल सेम होता है। वापस से एक और एग्जांपल ले रहा हूं इसी का। मैंने उस वर्कर को महीने बेसिस पे रखा है, मैंने बोला तुमको महीने का, क्या बोला, महीने का दो हजार रुपया दूंगा। महीने का कितना दूंगा? अगेन डायरेक्ट कॉस्ट की इनडायरेक्ट कॉस्ट। फिर यही वापस सोच के बताना, मैंने उस वर्कर को बोला तुम शर्ट बनाएगा, तुम शर्ट बनाएगा, मैं तेरे को महीने का कितना दूंगा? दो हजार रुपया। क्या वो डायरेक्ट कॉस्ट की इनडायरेक्ट कॉस्ट? कितने लोग डायरेक्ट कॉस्ट बोल रहे हैं? Direct cost, direct cost, direct cost, हाथ नीचे। इनडायरेक्ट कॉस्ट, इनडायरेक्ट कॉस्ट। मैं जानना चाहता हूं क्यों इनडायरेक्ट कॉस्ट बोल। मैंने ये कभी बोला ही नहीं डायरेक्ट का डेफिनेशन और इनडायरेक्ट का डेफिनेशन। वापस से डायरेक्ट का डेफिनेशन बोल। क्या कौन कभी नहीं बोला? क्या बोला था डायरेक्ट का डेफिनेशन? क्या ये बोला कितना यूनिट बनाए ये जानना जरूरी है? क्या बोला? It should be attributable to the product. मेरे को मालूम है ये आदमी ये शर्ट बनाने में लगा, अब चाहे वो कितना भी शर्ट बनाए, मैंने ये नहीं बोला। अब वो चाहे दस बनाए, चाहे चार बनाए, चाहे पांच बनाए, उसका कॉस्ट वैसे सिग्निफाई नहीं किया। वापस से पूछ रहा हूं इसीलिए आज तक जितना डाउट है सब क्लियर कर लो। मैं ये नहीं बोलता अभी आप गलत बोल रहे हो तो गलत बात है, अच्छा है आज गलत हो, कल नहीं होंगे। आज जितना गलती है कर डालना। As a student Navneet Mundhra, Avinash Sancheti, every people used to be very much very much confused about these things. और मैं आज वही कंफ्यूजन खत्म करने आया हूं। मैं पहले तो आप लोग का दुनिया चेंज कर दूंगा कि कॉस्ट को जो आप समझते हो ना कि भैया ये खर्चा का क्या मीनिंग है, दोनों सेम होता है क्या, ऐसा है ही नहीं। वापस से समझते हैं डायरेक्ट कॉस्ट का मतलब बोलिए, those cost which are directly attributable to the, क्या ये बोला पर यूनिट बेसिस पे पता होना चाहिए, पता होना चाहिए एक शर्ट बनाने का उसको कितना दे रहे हैं। नहीं, क्या वो लेबर महीने के बेसिस पे भी रह सकता है मेरे यहाँ? बट वो लेबर क्यों है?
शर्ट बना रहा है। क्या बना रहा है? शर्ट बना रहा है। तो क्या directly attributable to the production process है? बात खत्म। वो कॉस्ट क्या है मेरे लिए? डायरेक्ट कॉस्ट। वो कॉस्ट क्या है मेरे लिए? मैंने ये नहीं बोला पर यूनिट बेसिस पे डिफाइन होना चाहिए। क्या वो डायरेक्ट कॉस्ट है कि नहीं है? बिल्कुल है। अब बताओ नए दुनिया के हिसाब से एक नए जोन में कैटेगरी करते हैं, क्या क्या ये फिक्स्ड कि variable in nature? Why fixed cost? Units पे डिपेंड नहीं कर रहा है कि 10 यूनिट बनाएंगे तो इतना देंगे, 12 बनाएंगे तो इतना देंगे, तो ये क्या हो गया? फिक्स्ड। यानी मैंने जानबूझ के एक डायरेक्ट कॉस्ट के केस में ही दोनों एग्जाम्पल लिया और एक ही चीज का लिया कि अगर महीना महीने का रेट मिल रहा है तो वो क्या हो गया? फिक्स्ड, और पर यूनिट बेसिस पे मिल रहा है तो वेरिएबल, बट है तो दोनों ही क्या? डायरेक्ट कॉस्ट। तो मन में जितना दुविधा था ना कि डायरेक्ट मतलब वेरिएबल गलत है, डायरेक्ट भी वापस क्या हो सकता है? वेरिएबल या फिक्स्ड। तो वो तो एक दूसरा स्फीयर है सोचने का। तो let us not combine these two and get confused, क्योंकि इस क्लास के बाद निकलते ही कई बच्चे बोलते हैं अरे वही तो वेरिएबल मतलब डायरेक्ट ही और डायरेक्ट मतलब वेरिएबल ही। हाँ, आज तक मेरे ख्याल से पता नहीं, या सोचोगे भी तो आगे जाके मैं वो सोच ही मार दूं तुम्हारा कि ऐसा कुछ नहीं होता। ये एक अलग तरीके से कैटेगरी करता है और वो अलग तरीके से करता है। तो डायरेक्ट कॉस्ट भी वेरिएबल फिक्स हो सकता है एंड वाइस वर्सा। तो इन दोनों को कभी भी रिलेट मत करना। क्या ये वाला एग्जाम्पल से याद रहेगा? कौन सा वाला बताइए? लेबर का सैलरी या लेबर का वेजेस पर यूनिट बेसिस पे है तो भी डायरेक्ट, टोटल बेसिस पे है, मंथली बेसिस पे है तो भी डायरेक्ट, क्योंकि वो काम क्या कर रहा है? शर्ट बना रहा है, directly attributable to the production process. हाँ, पर यूनिट बेसिस पे मिल रहा है तो वेरिएबल भी, और डायरेक्ट बेसिस पे मतलब सॉरी मंथली बेसिस पे मिल रहा है तो फिक्स। तो सर कब कैसे कैटेगराइज करेंगे? अबे समझ बताएगा। कल तक कैसे कर रहे थे? कल तक कैसे कर रहे थे? बिहेवियर वाइज, क्योंकि सम्स में क्या जानना था हमको? वेरिएबल क्या, और अगर हमको क्या जानना है एलिमेंट वाइज तो हमको क्या जानना होगा? सिर्फ डायरेक्ट है कि इनडायरेक्ट। अच्छा लगा क्या ये बात? सर क्या ये दोनों के हिसाब से स्टेटमेंट बनता है? यस, वेरिएबल और फिक्स्ड के हिसाब से जब स्टेटमेंट बनाते हैं यानी कैटेगराइज करते हैं तो उनको हम बुलाते हैं इनकम स्टेटमेंट। क्या बुलाते हैं? और अगर हम एलिमेंट वाइज कॉस्ट को लिखे तो उसको हम बुलाते हैं कॉस्ट शीट। क्या बुलाते हैं? कॉस्ट शीट। सुना सुना लग रहा है बात। कॉस्ट शीट भी कैटेगरी करता है किसका? कॉस्ट का। और इनकम स्टेटमेंट भी क्या कैटेगरी करता है? कॉस्ट का, बट अलग अलग नजरिए से। एक कैसे बांटता है बताइए? बिहेवियर वाइज, और एक कैसे बांटता है?
तो आज हम नया दुनिया में गए जिधर हम क्या बांटना सीखे, एलिमेंट वाइज, जिसमें हर एक कॉस्ट क्या हो सकता है बताइए, डायरेक्ट भी या इनडायरेक्ट भी। बट ये पता चला सारा डायरेक्ट कहां इनकर होता है, फैक्ट्री में। इनडायरेक्ट कहीं भी हो सकता है। अच्छा लगा ये बात? इनडायरेक्ट, क्या इनडायरेक्ट फैक्ट्री में भी हो सकता है? हाँ। क्या इनडायरेक्ट ऑफिस में? अरे सर ऑफिस में तो इनडायरेक्ट ही होगा। और व्हाट अबाउट सेलिंग में? इनडायरेक्ट ही होगा। अच्छा लगा क्या ये बात? पक्का एवरीबॉडी? तो अब आप वापस ऊपर मटेरियल लिखे थे, लेबर लिखे थे और क्या लिखे थे? एक्सपेंस। लिखेंगे नीचे, वापस से लिखेंगे। एक मिनट पहले मेरे को ये बनाने दे, फिर लेते हैं। पहले लिखिए आप मटेरियल, लेबर और क्या लिखे थे बताइए? एक्सपेंसेस। इससे कितना कितना एरो निकालोगे? इससे कितना कितना एरो निकालोगे एवरीबॉडी? दो दो। वापस से दो दो एरो निकालेंगे सब कोई, वापस से दो दो एरो निकालेंगे सब कोई। और बताइए क्या लिखोगे? Direct indirect, direct indirect, direct indirect. मेरी क्लास में करता है क्या? अकाउंट्स वाले सर बोलते हैं कुछ नहीं होता है, तुम्हारे ही होता है। वो ही खराब किए मालूम, अपना शरीर का प्रेशर डाल के। एक सेकेंड मैं दिखा रहा हूं, एक सेकेंड रुकना, चालू हो जा, खुल जा सिम सिम। हो गया, आ गया। मटेरियल से दो एरो, बताइए क्या क्या, बोलिए। डायरेक्ट इनडायरेक्ट। वैसे ही लेबर भी क्या हो सकता है? डायरेक्ट इनडायरेक्ट। और एक्सपेंसेस भी क्या हो सकता है? डायरेक्ट इनडायरेक्ट। है कि नहीं? कोई भी खर्चा डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। तीन खर्चे थे, क्या क्या? मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस। तो there can be direct material, there can be indirect material, there can be direct labour, there can be indirect labour, there can be direct expenses, there can be indirect expenses. Sir एक एक एग्जांपल सबके लिए, शर्ट के रिलेटेड बताओ डायरेक्ट एक्सपेंस एक तो। वेरी गुड, फैब्रिक कैसे बोला फैब्रिक तुम लोग? Directly attributable to the production process, तो आपने फैब्रिक बोला। बटन्स वैसे ही, बट एक चाहिए था मेरे को। चलो आगे बढ़ते हैं। इनडायरेक्ट बताओ, इनडायरेक्ट बताओ। अच्छा लुब्रिकेंट ऑयल्स। अच्छा मैं बोलूं अब आप केवल फैक्ट्री का बोले, बट क्या इनडायरेक्ट में आपका एवेन्यू और बढ़ जाएगा सोचने का? बोलो और क्या क्या बोलोगे? ऑफिस के भी जितने मटेरियल खर्चे हैं वो भी ले लोगे, क्या क्या बताओ, बोलो ना। मटेरियल के बोलो, मटेरियल के स्टेशनरीज क्या यूज कर रहे होंगे? कुछ स्टेशनरीज यूज कर रहे होंगे, कहां पे बोलो? ऑफिस। वैसे ही सेलिंग डिपार्टमेंट भी कुछ स्टेशनरीज यूज कर रहा होगा, पैकिंग मटेरियल्स यूज कर रहा होगा अलग से। अच्छा ये वाला पैकिंग मटेरियल फड़का वाला पैकिंग मटेरियल है, बाद में पढ़ाऊंगा क्या। एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी, वो बाद में पढ़ेंगे, अभी इतना माथा नहीं खोलते। जितना है समझ में आ रहा है आपको बात। लेबर में डायरेक्ट बताओ, लेबर में डायरेक्ट बताओ, wages of what, wages of whom, workers, यानी जो प्रोडक्शन प्रोसेस में इन्वॉल्व है। इनडायरेक्ट में बताओ, सैलरी ऑफ व्हाट, सुपरवाइजर, एक फैक्ट्री का ले लो एग्जांपल। अच्छा वो याद है वो चौकीदार जो बाहर खड़ा था, वॉचमैन। और बोलो, अब वापस आते हैं तुम लोग का सैलरी, क्या तुम लोग का सैलरी आएगा? बिल्कुल। लास्ट सेलिंग डिपार्टमेंट में जो सेल्स मैनेजर बैठा है, जो day to door to door sales कर रहा है, उस आदमी का सैलरी, क्या ये सब किस में आ जाएंगे? इनडायरेक्ट में। लास्ट कौन सा? एक्सपेंसेस। क्या क्या आया? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। एक्सपेंसेस में डायरेक्ट कॉस्ट खोजना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल मतलब बहुत मुश्किल। दिमाग में कोई एग्जाम्पल आएगा ही नहीं। आपके मन में जो जो आ रहा है पहले बोलो, बताता हूं मैं वो क्या क्या होगा। फैक्ट्री का लाइटिंग मतलब इलेक्ट्रिसिटी बोल रहे हो आप, तो अल्टीमेटली वो सब तो इनडायरेक्ट हुआ कि डायरेक्ट हुआ? इनडायरेक्ट हुआ। अच्छा एक मिनट, फैक्ट्री का मतलब डायरेक्ट हुआ कि attributable to the production process होना चाहिए? एट्रीब्यूटेबल। कहां दिख रहा है तुम लोग को कि lighting of factory will be directly attributable to the production process? How can you say that? अच्छा वेरी गुड, एक अच्छा वर्ड बोली बच्चा, एक अच्छा वर्ड बोला बच्चा, बोला पावर जो वो मशीन को चला रहा है, एक वो, और एक बोला लाइट। क्या ये दोनों में डिफरेंस है? पहले बताओ। एक मिनट, ये कंप्यूटर सुन लेना, ये कंप्यूटर जिसको इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलता, इनको क्या मिलता है मालूम? पावर। एसी को क्या मिलता है? पावर। बड़े बड़े मशीन्स क्या लेते हैं? पावर। पावर एंड फ्यूल, क्या बोलते हैं अपने? Power and fuel. ये लोग पावर या फ्यूल में चलते हैं। और जो नॉर्मल ये माथा के ऊपर एसी पंखा नहीं, ये जो ये लाइट पंखा चल रहा है, वो क्या हो गए बताइए? इलेक्ट्रिसिटी। क्या ये दोनों बात में डिफरेंस है? अब बताओ पावर एंड फ्यूल कहाँ आना चाहिए? Directly attributable to the production process. Very good. और जो जनरल लाइटिंग है जो फैक्ट्री में ऐसी चल रहा है, वो क्या है? इनडायरेक्ट। Very good. तो कुछ एग्जाम्पल में, पहला एग्जाम्पल दिमाग में क्या आया डायरेक्ट में बताइए? Power and fuel. Very good, very good. और एक एग्जाम्पल लूं, मैं बोलता हूं नहीं, रिपेयर्स टू मशीनरी अगेन क्या हो गया? इनडायरेक्ट। क्या मटेरियल नहीं है, लेबर नहीं है, तो क्या हो गया बताइए? एक्सपेंसेस। और वो भी कैसे रिलेटेड है? इनडायरेक्टली, क्योंकि वो तो मशीन को ठीक कर रहा है, प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है। एग्जाम्पल ले रहा हूं, ध्यान से सुनना। रॉयल्टी चार्जेस, क्या बोला वर्ड सुनो तो, सुने हो कभी ये? क्या होता है रॉयल्टी? क्या होता है? जब भी कोई प्रोडक्शन हम करते हैं कुछ चीज का, अगर कोई का लाइसेंसिंग लेके काम कर रहे हैं कि भाई हम तेरे नाम पे ये बनाएगा, सैमसंग का फोन बन रहा है इंडिया में, तो क्या वो हर एक फोन बनाने का आपसे चार्ज लेता है कि नहीं? या तुम्हारा प्रोडक्शन, तुम उसका नाम यूज कर रहा है, अरे तिवारी का समोसा, बना के तो देखो, नाम लगा के तो देखो, क्या तुम पे केस कर देगा? हाँ, बट अगर तुम उसका क्या ले लो, फ्रेंचाइज, क्या ले लो, फ्रेंचाइज। क्या franchise cost is directly attributable to the production process? हर एक समोसा बनाने के ही वो इसलिए दे रहे हैं क्या उसको बीस बीस रुपए का समोसा बेच रहे हैं क्योंकि तिवारी का नाम यूज कर रहे हैं, तो दो तीन रुपया उसको देना होगा कि नहीं उसका, करेक्ट? तो उसको क्या बुलाते हैं बताइए, फ्रेंचाइजी कॉस्ट। और क्या बुलाते हैं बताइए, ट्रेडमार्क्स, रॉयल्टी, कॉपीराइट, सुने हो ये सब? These all are example of what, बोलिए, डायरेक्ट एक्सपेंसेस। सीखेंगे सब। क्या एक दो एग्जाम्पल से क्लियर हो रहा है सब बात? बाकी सब खर्चा। अब आते हैं बात depreciation. What about depreciation, what about general lighting, ये सब किस में जाएगा? इनडायरेक्ट। रेंट ऑफ फैक्ट्री, क्या बोला? रेंट ऑफ फैक्ट्री। अच्छा, rent of office and building, indirect. क्या समझ में आ रहा है बात? ऑफिस एंड अप्लायंसेस का जो भी डेप्रीसिएशन है वो भी क्या चला जाएगा? इनडायरेक्ट। फैक्ट्री वेयर हाउस का रेंट इनडायरेक्ट। बोलो बात समझ में आ रहा है? डायरेक्ट इनडायरेक्ट में क्या क्या जाते हैं, और हर एक का एक दो एग्जांपल से एक बार माथे में बात गया आपके पक्का। डायरेक्ट से एरो लेके लिखेंगे, सारे डायरेक्ट से एरो लेके लिखेंगे, क्या मतलब होता है डायरेक्ट का। ऐसे ऑल डायरेक्ट कॉस्ट का definition please everybody, direct cost का डेफिनेशन बताइए, क्या बताया था डायरेक्ट कॉस्ट का definition? All those cost which are directly attributable slash traceable to the production process. लिखो पहले, फिर डाउट लेते हैं। All those cost which are directly, बोलिए डायरेक्टली क्या वर्ड था? एट्रीब्यूटेबल और traceable. Those cost which are directly attributable और ट्रेसेबल, एट्रीब्यूटेबल और ट्रेसेबल, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल और traceable to the production process. तो बताओ सारे इनडायरेक्ट से क्या लिख लोगे? वही चीज, क्या? Which are not directly traceable. But ऐसा थोड़ी बोला कि वो फिर वो प्रोडक्ट का कॉस्ट ही नहीं है, कि वो भी प्रोडक्ट का कॉस्ट है, प्रोडक्ट का कॉस्ट है बट इनडायरेक्टली। करेक्ट एवरीबॉडी? तो सारे इनडायरेक्ट से एक एरो निकाल के लिख लो, those cost which are which are not directly related, यानी not directly attributable, not directly attributable but are, but are बोलो, but are indirectly related to, बोलिए प्रोडक्ट कॉस्ट। लिखिए but are indirectly related to product cost, but are indirectly related to product cost. बोलो डाउट बाबू।
हाँ, अब मैं वो बाद में बताऊंगा कि डायरेक्ट कॉस्ट को आप कैसे प्रेजेंट करते थे आज तक और इनडायरेक्ट को कैसे। बिल्कुल सही, वो आप सीखोगे किसमें, जो कॉस्ट में आप मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाते थे, वही मैं अभी सिखाऊंगा कि अब इसको स्टेटमेंट में जब लिखेंगे तो यहां तक के बात को क्या बुलाएंगे और यहां तक के बात को क्या बुलाएंगे, सब सीखेंगे, हड़बड़ी नहीं करते। बोलो अभी तक समझ में आया आपको एवेन्यू? जो बच्चा बोला ट्रेडिंग पीएल वाला दुनिया, वो मैं लेके जाऊंगा ना वापस से, थोड़ा बहुत आता है हमको भी, CA बाय डिफॉल्ट। बोलिए। वेरी गुड। मशीन का डेप्रीसिएशन इनडायरेक्ट क्यों है बताइए? मशीन ये भी पूछ रहा था, व्हाट अबाउट मशीन के डेप्रीसिएशन, बताओ मशीनरी का डेप्रीसिएशन क्या होता है ना। अच्छा आपको मालूम है डेप्रीसिएशन आप किस बेसिस पे चार्ज करते हो? क्या पता होता है आपको कि इतना माल बनाने के लिए इतना डेप्रीशिएट हो रहा है? कि वो एक साल का फिक्स्ड खर्चा होता है, फिक्स्ड खर्चा होता है। वो खर्चा एक ऐसा खर्चा है जो आप ये नहीं बोल सकते कि ये इतना बनाने के लिए लगा होगा। वो तो चाहे प्रोडक्शन चल रहा हो चाहे प्रोडक्शन नहीं भी चल रहा हो तो भी वो अपना रेगुलर वियर एंड टीयर लेता रहता है। यानी it is not directly related to production process, somehow related. तो इसीलिए क्या मैंने ये नहीं बोला ले ही नहीं रहे खर्चा, खर्चा ले रहे बट किस कैटेगरी में डाल दिए उसको, इनडायरेक्ट। बोलिए। हाँ वो अगर होता है तो हम उसको क्या मानते हैं, डायरेक्ट इन नेचर। वो क्या बोली समझे कि भैया वो आवर बेसिस पे ही चार्ज हो रहा है कि जितना घंटा चलेगा जितना खटेगा उस हिसाब से ही चार्ज करेंगे। याद है एक मेथड होता है उसकी तरफ से, वो वो अलग बात हो गया। अभी हम नॉर्मल मेथड्स का बात कर रहे हैं। मैं क्या बोला, सारी बातें आगे जाके वापस आएंगी कि अगर ये हुआ तो क्या। तो अभी तो अपने सिंपल और जेनरिक एग्जाम्पल लेंगे। तो जनरली डेप्रिसिएशन आप कैसे चार्ज करते हो बताओ ना, स्ट्रेट लाइन बेसिस, और क्या सुने हो डब्ल्यूडीवी बेसिस, तो उसको उस बात से लेना देना नहीं है, प्रोडक्शन से लेना देना नहीं। क्या बोलो, डन हो रहा है आपको एग्जाम्पल से? पक्का एवरीबडी आगे बढ़ सकते हैं, क्लियर है? बताइए डायरेक्ट कॉस्ट सिर्फ किस डिपार्टमेंट में इनकर होता है? फैक्ट्री में। और इनडायरेक्ट कॉस्ट किस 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 डिपार्टमेंट में हो सकता है? लिखो प्लीज इस बात को, लिखो इस बात को। All direct cost are only incurred in, all direct cost are only incurred in, all direct cost are only incurred in dash department, factory department. All direct cost are only incurred in dash department. क्या बोले बताइए? Factory department. क्या इसका मतलब ये कि all factory cost are direct in nature? नहीं, ये वाइस वर्सा वाला बात नहीं है, क्योंकि इनडायरेक्ट भी हो सकता है। अगला लाइन इसीलिए all indirect cost, all indirect cost can be incurred, All indirect cost can be incurred in dash, बताइए क्या पहला, factory comma, factory comma office and selling and distribution department, and selling and distribution department, factory comma office and selling and distribution department. आपको मालूम सिंस ये फैक्ट्री में ही सिर्फ होता है डायरेक्ट कॉस्ट और ये शुरुआत का खर्चा है, डायरेक्ट कॉस्ट का एक और नाम है। वेरी गुड, अब धीरे धीरे आपको वो सब बातें याद आ रही है जो बचपन में पढ़े थे, पर ऐसे नहीं पढ़े थे। वापस से बताता हूँ, एक एक चीज का मीनिंग है। डायरेक्ट कॉस्ट का दूसरा नाम प्राइम कॉस्ट, ये नहीं बोला वेरिएबल कॉस्ट, क्या बोला? प्राइम। मतलब क्या? प्राइम नाम से समझ में आता है, प्राइम इंग्लिश टर्म से वापस से क्या, पहला पहला खर्चा, इनिशियल खर्चा, मेन खर्चा। प्राइम मतलब मेन बोलते हैं ना, प्राइम है ये, यानी क्या बोलते हैं, मेन खर्चा। तो डायरेक्ट कॉस्ट का दूसरा नाम क्या होता है बताइए? वही इनडायरेक्ट खर्चे, क्योंकि बोलते हैं ना ऊपरा ऊपरी, क्या बोलते हैं अपने, ऊपरा ऊपरी लग रहे हैं। ऊपरा ऊपरी वर्ड कहां से आ रहा है फिर इंग्लिश, ओवरहेड्स, माथे के ऊपर। अरे जैसे इलेक्ट्रिसिटी लाइट, मजाक नहीं कर रहा हूं सच में। क्या बोले बताइए, ऊपरा ऊपरी को क्या बोलते हैं, एक और वर्ड। तो all direct cost are also called prime cost and all indirect cost are also called overheads. याद है थोड़ी देर पहले मैम थर्ड कैटेगरी वो जो एक्सपेंसेस वर्ड बोल रहे थे उनको क्या बोलने वाली थी, क्या वो गलत हो जाता? क्योंकि जरूरी नहीं है मटेरियल भी क्या हो सकता है ओवरहेड, लेबर भी क्या हो सकता है ओवरहेड, और एक्सपेंस भी क्या हो सकता है ओवरहेड। मटेरियल का सारा इनडायरेक्ट को क्या बुलाते हैं बताइए, ओवरहेड्स। लेबर के इनडायरेक्ट को भी क्या बुलाते हैं, ओवरहेड्स, और एक्सपेंसेस के इनडायरेक्ट कॉस्ट को भी क्या बुलाते हैं। तो जो लोग भी बचपन में गलती या बीकॉम में अगर पढ़े होंगे तो गलत सुनते हो, मटेरियल लेबर एंड क्या होता है बताइए, एक्सपेंसेस, ओवरहेड्स नहीं, क्या वर्ड आता है, एक्सपेंसेस। क्या ध्यान रहेगा ये बात। अब ये मटेरियल अगर डायरेक्ट है, लेबर अगर डायरेक्ट है, एक्सपेंस अगर डायरेक्ट है, तो क्या बुलाते हैं, प्राइम। और अगर यही मटेरियल, यही लेबर और यही एक्सपेंस अगर क्या है, इनडायरेक्ट, तो इनको क्या बुलाते हैं, ओवरहेड्स। लिखोगे क्या ये लास्ट पॉइंट, लिखो, all direct cost are also called, all direct cost are also called, all direct cost are also called, बताइए क्या, prime cost. All direct cost are also called prime cost and all क्या बताइए, indirect cost are also called overheads, and all indirect cost are also called overheads.
are also called overheads. अगर मैं इस पूरे बात को सम अप करूं तो देखना मैं कैसे बना रहा हूं अब बात, यानी इतने देर से जो अभी अपने पढ़े उसको अगर मैं ठीक से लिख दूं वापस से एक जगह, पहले मेरे को लिखने देना फिर आप कॉपी कर सकते हैं आराम से। क्या क्या बोला बताइए, एक एक करके मदद कीजिए। मटेरियल, फिर लेबर, फिर एक्सपेंसेस। ऑसम। मटेरियल से दो arrow please everybody, direct indirect. Labour से दो एरो एवरीबॉडी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, और एक्सपेंसेस से एवरीबॉडी डायरेक्ट इनडायरेक्ट। फिर मैंने आपको बोला ऑल डायरेक्ट को एक जगह ले जाओ और इनको क्या बुलाया बताइए, डायरेक्ट कॉस्ट और बोलिए prime cost, which are only incurred in in factory. Whereas all indirect को अगर एक जगह ले जाए तो इनका नाम क्या आया था बताइए, बोलिए दो नाम, इनडायरेक्ट कॉस्ट और बोलिए ओवरहेड्स, जो कि क्या जरूरी है एक ही डिपार्टमेंट में होंगे? नहीं, फर्दर थ्री डिपार्टमेंट्स बताइए क्या क्या। फैक्ट्री में जहां होते हैं उनको नाम दिया गया फैक्ट्री ओवरहेड्स। आगे से याद है ऊपर कुछ गंदगी कर रहा था मैं आपके साथ, लास्ट क्लास तक मैं वर्ड एक्सपेंस की जगह बार बार बीच बीच में भूल से ओवरहेड बोल रहा था, वो भूल मैं जानबूझ के कर रहा था, वो भूल मैं जानबूझ के कर रहा था कि वो सब मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, ऊपरा ऊपरी खर्चे थे। कल तक अपने जानते नहीं थे कि उसको ओवरहेड्स बुलाते हैं, इसलिए मैंने वर्ड क्या लिखा रहा था, एक्सपेंस एक्सपेंस एक्सपेंस। आज से अब मैं वो वर्ड चेंज करने लगूंगा सम्स में, correct word is what, overheads. अगला वाला डिपार्टमेंट का बताओ क्या आ जाएगा, बोलिए ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स। याद है कल के एग्जांपल में वर्ड चल रहा था बट वर्ड एक्सपेंस लिखा रहा था, उतना नो हाउ नहीं था आपके पास। लास्ट क्या आता है बताइए, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स। आपको मालूम है फैक्ट्री ओवरहेड के तीन नाम और है, पहला नाम और दूसरा प्रोडक्शन ओवरहेड। क्या नाम है बताइए, प्रोडक्शन ओवरहेड। दूसरा नाम मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड। क्या नाम इजी लग रहा है? पहला क्या फैक्ट्री में हो रहा है इसीलिए क्या फैक्ट्री, दूसरा काम हो रहा है इसीलिए क्या बोलिए, एक तो प्रोडक्शन हो रहा है इसीलिए प्रोडक्शन। तीसरा क्या बोले बताइए, मैन्युफैक्चरिंग चल रहा है इसलिए क्या नाम आया, मैन्युफैक्चरिंग। लास्ट काम जैसा मैंने बोला वैसे ही इसीलिए नाम आता है वर्क्स ओवरहेड, जहां काम चलता है। तो ये चार नाम बट एक ही बात, क्या बोलना चाह रहा है, फैक्ट्री के ऊपरा ऊपरी खर्चे। क्या नट शेल में ये बातें एलिमेंट वाइज क्लियर है? प्लीज लिखिए समरी और ये उतार लीजिए।
हुआ, ठीक है, आराम से। हाँ, कुछ भी पूछना हो कि ये क्या लिखा है पूछ सकता है, भैया ये क्या लिखे हो आप, आपका हैंडराइटिंग हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कितना घटिया है। Thank you. Material labour expenses लिखा हूं लास्ट वाला। फिर डी और आईडी का मतलब है डायरेक्ट इनडायरेक्ट। अरे सर वहां तक समझ गए, नीचे का बताइए और। ठीक, डी आई डी क्लियर है, डी और आईडी। फिर डी का मतलब नीचे लिखा हूं, सारे डी को जोड़ के डायरेक्ट कॉस्ट और प्राइम कॉस्ट, और ब्रैकेट में लिखा हूं only incurred in factory, bracket में लिखा हूं ओनली इनकर्ड इन फैक्ट्री। फिर सारे आईडी को मिला दिया और इनडायरेक्ट कॉस्ट और ओवरहेड्स लिखा हूं, ओ एच मतलब ओवरहेड्स। हम्म, बात करेंगे फिर टैक्सेस का बात और डालने लग गए तुम लोग, अभी धीरे धीरे करेंगे ना, लेंगे भी कि नहीं। पहला बात तो ये, तुम तो कॉस्ट बोल रहे हो, हम तो बोलेंगे पहला बात क्या ये कॉस्ट का पार्ट बनेगा भी कि नहीं। अभी क्यों इतना हड़बड़ी कर रहे हो? बोलो, इतना तक क्लियर है? अब वो बच्चा पूछ रहा है जीएसटी का क्या करोगे, तो जीएसटी तो खुद indirect import duty is a kind of indirect taxes, इसलिए मैंने बाकी लोग को इंपोर्ट ड्यूटी ना बोल के तुम्हारा ही भाषा को थोड़ा आसान से समझाया जीएसटी। अभी आप जानते क्या हो, आपका तो सब्जेक्ट है पूरा टैक्स, आओ तो सरी, इतना क्या कल से।
आइए लिख लिया इनडायरेक्ट कॉस्ट का दूसरा नाम क्या बताइए? ओवरहेड्स। वो कितने डिपार्टमेंट वाइज हो सकते हैं? तीन डिपार्टमेंट वाइज। क्या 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 क्या? फैक्ट्री, ऑफिस, सेलिंग। इसीलिए तीन नाम, factory overhead, office and admin overhead, selling and distribution overheads. But factory overhead के और तीन नामकरण है, सिनोनिम्स है, क्या ध्यान रहेगा? क्या क्या? प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, वर्क्स। एक बार देखिए क्या इतनी बातें आपको क्लियर हुई आज? सवा घंटा हो गया आप लोग को। मीनिंग देखिए, आज एक नया दुनिया गए कॉस्ट का, जिसको बोलते हैं पदार्थ वाइज, एलिमेंट वाइज कॉस्ट। कितने पदार्थ आते हैं इसमें। कल तक हमने नेचर, उनका चाल चलन नाप रहे थे, अब उसका पदार्थ नाप रहे हैं। बहुत ऐसे कैटेगरी बहुत है, बट अपने दो मेन काम के, एक एलिमेंट वाइज और एक बिहेवियर वाइज, जिसके थ्रू हम पूरे कॉस्ट को कंप्लीट करेंगे। ये दोनों ही बात आपके आने वाले हर चैप्टर में काम आएगा। बोलिए इतना डन है बात आप लोग को? देखिएगा एक बार एवरीबॉडी। अब इसमें क्या क्या आएगा, क्या क्या नहीं आएगा, कैसे बनेगा, कैसे निकलेगा कॉस्ट, सब सीखेंगे ना। पहले जान तो लो मीनिंग होता क्या है, किसका मतलब क्या, फिर कुछ एग्जाम्पल्स लिखेंगे कि हाँ यार इसमें ये आएगा, ये नहीं आएगा, ये आएगा, ये नहीं आएगा, ये आएगा, ये नहीं आएगा। बोलिए एवरीबॉडी, क्लियर हो रहा है क्या? आपको मालूम है आपको चैप्टर है एक पूरा क्या मटेरियल, एक पूरा क्या लेबर, एक पूरा क्या एक्सपेंसेस, तो क्यों टेंशन ले रहे? चैप्टर वाइज जानना है अब तो इनको, क्यों हड़बड़ी करना। अच्छा कितने लोग बीकॉम में भी पढ़ रहे हैं? सब पढ़ रहे हो कॉस्ट? ए, पढ़ते नहीं है, है तो सही, सेमेस्टर वेमेस्टर में है, आएगा आएगा, अब आएगा, सेकेंड सेम में आएगा, सब आएगा कॉस्ट रोड, तो ऑटोमेटिकली यहाँ कवर हो जाएगा, आपको टेंशन नहीं। एकदम सेम उल्टा एकदम जो हम एग्जाम्पल कराएगा वो आएगा उसमें, टफ क्वेश्चन बोलेंगे एकदम, कोई टेंशन मत लीजिएगा। बीकॉम के लिए फीस जरूर दे दीजिएगा लास्ट में डबल। <coughs> बोलिए क्लियर है यहां तक एवरीवन? एक बार परसों से लेके, परसों से मेरा मतलब समझे, फर्स्ट क्लास से लेके आज तक की बात पूरा पढ़ो, क्योंकि अभी मैं कुछ क्वेश्चंस पूछने वाला हूं सबसे। फटाफट सारे बच्चे from the very first class till today's class एक बार नोट्स घुमा लीजिए, फिर जो मैं क्वेश्चन पूछूंगा फंस जाओगे, मजा ले लूंगा एकदम। Priyanshu, you will be the first one. <laughs> अरे जा मत, नहीं पूछेंगे। आदत लग गया आज दो क्लास का, लगा लेना आपसे। अब दो दो चालू होगा, फिर तीन तीन चालू होगा, बट वो तीन तीन के लिए देरी है अभी, रिजल्ट्स के बाद। रिजल्ट्स कब है, कब है रिजल्ट्स? सर ये सब मत याद दिलाइए, पढ़ाइए ना चुपचाप। तो चाप के नीचे तुम जो पन्ना नहीं खोला उसी से पूछेंगे। <laughs> बोला सर ऐसे हो गया, मान रहा हूं हो गया। कैलकुलेटर बाहर निकाल लीजिए, नहीं निकाले अभी तक तो। ओ मतलब कुछ सम्स टाइप का भी चीज पूछेगा ये, हाँ केवल थ्योरी थोड़ी बात करेंगे। कैलकुलेटर बाहर रखिएगा। तैयार? पक्का? आपका नाम बाबू? हम्म, हितेश। हितेश आंसर करेंगे। सब कोई अपने अपने कैलकुलेटर बाहर आंसर निकाल के रखेंगे, आसपास वालों को नहीं बताएंगे, अपना आंसर छुपा के रखें। जैसे छोड़ो, हितेश आंसर करेंगे बाबू जो मैं क्वेश्चन बोलूं। हाँ लास्ट ईयर आप लिख सकते हो अगर आपको कुछ लिखना हो तो साथ साथ में, ठीक है। Last year material cost was at the rate rupees fifteen per unit. बस इतना बड़ा का लिख रहा है, सिंपल लिखना है, सॉल्व लिखे ही जा रहा है, ठीक है, लिख लिया। कैलकुलेट टोटल मटेरियल कॉस्ट, ठीक है, सुन लिया, of this year if material cost is increased by 10% for 10,000 units. If material cost is increased by 10% for 10,000 units. तैयार हितेश? हितेश कितना था पिछले साल? पिछले साल कितना था? पंद्रह रुपया। कितने से बढ़ गया और कितने यूनिट्स के लिए मांगा? 10,000। तैयार है आपका आंसर? सबका रेडी है? सुने उसका आंसर, देखते हैं क्या बोलता है। बोल। वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड। मेरे को इस साल करंट ईयर का ही चाहिए सिर्फ। वन लाख सिक्सटी फाइव कितने लोग बोल रहे हैं वन लाख सिक्सटी फाइव? एक बार हाथ ऊपर। ऑल नहीं, कोई और कुछ बोल रहा है। क्यों टू सेट? मैंने तो बता ही दिया, पर यूनिट कॉस्ट बताया, मतलब क्या बताया, ज्यादा माथा नहीं लगाते। एक मिनट, यही बात पूछना है, क्या मैंने ऑलरेडी आपको पर यूनिट डेटा दिया मटेरियल का? If I have given you certain thing, it means sums ने खुद चला के बता दिया मटेरियल कॉस्ट कैसा है, कैसा है बताओ। How come you decided that variable in nature है? आपने उसका पर यूनिट कॉस्ट दिया, आपने उसका डेटा ही कैसे बताया पर यूनिट? लास्ट ईयर का क्या डेटा दिया पर यूनिट? तो अगर डेटा खुद चला के बोल दे कि वो वेरिएबल है तो हमको जज करने का दरकार नहीं है, हम सीधा उसको क्या मान लिए, वेरिएबल है। और उसके बाद दस रुपया पंद्रह रुपया को कैसे बढ़ाए, दस परसेंट से, तो कितना आया बताइए, सिक्सटीन पॉइंट फाइव, तो टेन थाउजेंड यूनिट्स के लिए कितना? क्या डन है बात आपको? पक्का? आओ कॉपी में लिखते हैं अगला एग्जाम्पल जिसको मैं आंसर पूछूंगा। एग्जाम्पल नंबर आज का वन लिख लो, एग्जाम्पल नंबर वन लिखिएगा। Currently company is working at 60% capacity and producing 36,000 units per annum and producing 36,000 units per annum. Current year cost statement is material, labor, factory. अब सही वर्ड लिखूं अब से? क्या लिखा देखो तो, कल तक क्या लिख रहा था यही, अब थोड़ा इज्जतदार बात लिख लिया तो ओवरहेड्स। ये क्या लिखा हूं, O N A O H. Sir कुछ ज्यादा ही शॉर्ट फॉर्म नहीं हो गया, आप पूरा लिख लो। As if selling and distribution overheads bracket में, यानी ये क्या कर दिया मैंने, मैंने क्या कर दिया बताइए, नेचर बता दिया। तो आपको क्या जज करने का दरकार है? कर चुके हैं कल बहुत, जज करने में आप एक्सपर्ट हो गए हो, मैं देख लिया। जज करने में आपको मालूम है अब जज कैसे करना है, तो अब मैं जज करके दे दिया, इसीलिए एक सेट ऑफ यूनिट्स ही बताया है कि नहीं। ठीक, कॉस्ट लिखना स्टार्ट करना, सिक्स लैक्स, फाइव पॉइंट टू लैक्स, उसके बाद three point six lakhs, four lakhs, two point two lakhs. Total करके बताओ। हम्म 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 इक्कीस लाख। ग्रेट ग्रेट, तैयार? नीचे लिखना, नीचे लिखना, prepare the cost statement for coming year. Prepare the cost statement for coming year at 80% capacity if it is anticipated, if it is anticipated that Material cost would increase by 10% and factory overhead would decrease by 5%. Full stop. Selling and distribution overhead is expected to increase by 15%. Full stop. खत्म। Very good Yash, learner, नाम चेंज कर लीजिएगा लर्नर। ऐसा भी क्या नाम है जो बता नहीं सकते।
बताइए, डिस्कशन करना चालू करें? वो ठीक है, अटपटा आएगा, मेरा मेरा एग्जाम्पल है भाई, कुछ भी हो सकता है, हम तो मन से लिखा है ना फिगर्स। सबसे पहला डाउट जो बच्चों का मैंने सुना वो था यूनिट्स कितना बना रहे हैं अगले साल, क्या कोई निकाल पाया? 48,000 पक्का आया? कैसे? 36,000 प्रोड्यूस कर रहे हैं और अभी कितना लेवल पे काम कर रहे हैं? तो 60% काम करके अगर 36,000 यूनिट्स बना रहे हैं तो क्या बोला अगले साल एंटिसिपेटेड क्या है, कितना यूनिट्स बनाने का या कितना कैपेसिटी में जाने का? अगर 80% में जाएंगे तो 80% में तो यूनिट ज्यादा बनाएंगे ना, और क्या वो निकाल सकते हो कितना? अगर 60 के लिए इतना तो 80 के लिए कितना? बताइए। फॉर 60% कैपेसिटी यूनिट्स वेयर कितना? तो आप बचपन में करते थे ना, एक के लिए कितना, 36/60, तो बताइए 80 के लिए कितना? वही कई बच्चे बोल सकते थे सर हम पहले 100 का निकाल लिए और उसके बाद उसका 80 कर लिए। करेक्ट एवरीबॉडी? बताइए कितना आया आंसर? 40, ये 100% हो गया, सॉरी 1 मतलब 100%। बताइए 48,000।
क्या 48,000 यूनिट सबको क्लियर है? अब यानी कि सवाल में 48,000 यूनिट्स के हिसाब से सम्स को करना था। जल्दी से बताएंगे, सबसे पहला कॉस्ट स्टेटमेंट में कॉस्ट कौन सा आएगा? कॉस्ट स्टेटमेंट में कॉस्ट कौन सा आएगा? मटेरियल। कितना करके, कितना करके? क्या पुराना पहले पर यूनिट कॉस्ट जानना पड़ेगा? क्यों जानना पड़ेगा? नेचर पता है क्या तुमको? नेचर पता है, हम बता दिए इसीलिए पता है। क्या डन है बात आपको? वरना डिसाइड करने के लिए क्या चाहिए था? दो सेट ऑफ यूनिट्स नहीं दिया तो नेचर तब खुद बता दो, आप बता दिया। बताइए एवरीबॉडी, अगर ये वेरिएबल इन नेचर है तो आप इसका पहले last year per unit cost निकाले होंगे, कितना आया वो? Six lakh divided by thirty six thousand, hence बोलिए sixteen point six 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 चले चल रहा है पक्का। Everybody per unit cost clear है मटेरियल का? क्या ये बढ़ गया कितना परसेंट से? टेन परसेंट से। तो न्यू बताओ कितना आ गया न्यू, बोलिए ना, eighteen point three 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 करके ऐसा कुछ। और कितने यूनिट्स के लिए? तो क्या ऐसे पूरा टोटल लोगे जितना हो सकता है? Final figure round off to nearest decimal, but अभी पूरा लेना जितना हो सकता है। अगर आप पॉइंट थ्री थ्री लेके क्यों, मैं क्या बोल रहा हूं, ये कैलकुलेशन एरर अलाउड है ऐसे, बट कोशिश ये हमेशा करना जितना हो सके फाइनल आंसर जब तक ना आए पूरा लेके चलेंगे। बताइए 18.33 सबका निकल गया था, क्या ये समझ में आया? क्यों? क्योंकि पहले से हमें पता है वो कौन सा नेचर है, वेरिएबल। तो वेरिएबल पता है तो पर यूनिट निकाल लिया और उसके बाद उसको 10% से बढ़ा दिया, और इनटू कितना यूनिट्स, 48, कितना आ रहा है ये फिगर पूरा लेके एट सेवन, हाँ तो 880 एग्जैक्ट आ रहा है, तब तो 880, यही तो बोले एग्जैक्ट आ रहा है ना पूरा पॉइंट नाइन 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 नाइन। तो ये क्या है, कैलकुलेशन का तरीके की वजह से आ रहा है। एक्चुअल में पता है, अगर मैं दिखा दूं पॉइंट में नहीं है, आप अगर यहां से ध्यान दो तो ये वन सिक्स हो रहा है ना, 16% आ रहा है, मतलब वन सिक्स। अब वन बाई सिक्स आपका कैलकुलेटर क्या लिया, sixteen point six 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 six. अगर आप वन बाई सिक्स छोड़ के चलो, देखो एग्जैक्ट आंसर एट लाख एट्टी आएगा। तो ये क्या कैलकुलेटर का मिस्टेक है? याद करो फाउंडेशन में भी बोलते थे पॉइंट नाइन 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 आ रहा है तो मतलब वो पूरा क्या है, एग्जैक्ट वो वैल्यू एग्जैक्ट ही आ रहा है आंसर कितना अल्टीमेटली एट लाख एट्टी थाउजेंड। क्या क्लियर है सबको एट लाख एट्टी? नेक्स्ट बताइए कौन सा कॉस्ट, क्या लेबर कॉस्ट चेंज हुआ? क्या वो अभी भी बोल रहा है पर यूनिट सेम रहेगा? मैंने पर यूनिट क्यों बोला?
वेरिएबल कॉस्ट है। तो वेरिएबल कॉस्ट पुराना वाला बताओ कितना है, रेट, रेट बताओ, rate five lakh twenty divided by thirty six कितना आया रेट? Fourteen point four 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 into क्या कर देंगे बताइए, क्या ये चेंज हुआ है? नहीं। इंटू फोर्टी एट थाउजेंड कितना आया बताइए? एग्जैक्ट six lakh ninety three three thirty three. अब नियरेस्ट रुपी में राउंड ऑफ, पॉइंट थ्री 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 नहीं, नियरेस्ट रुपी में राउंड ऑफ। क्या ठीक है ये वाला बात? Six ninety three three thirty three आया सबका ये पक्का। लेबर कॉस्ट में कोई चेंजेस नहीं था, ठीक। फैक्ट्री ओवरहेड में कोई चेंजेस था? हाँ, it has been increased by या डिक्रीज्ड बाय कितना, और कौन सा नेचर है उसका? तो पहले तो पर यूनिट निकालना पड़सी, बताओ कितना आया पर यूनिट? दस रुपया करके कितना परसेंट से गिर गया, तो कितना हो गया नया? नाइन पॉइंट फाइव। और नाइन पॉइंट फाइव इंटू क्या लोगे बोलो? क्या कोई भी बच्चों को यहां दिक्कत नहीं? कितना आया टोटल? फोर लाख। क्या सबका ये तीन एलिमेंट सही निकला? ए बाबू लोग पक्का आया है तीन एलिमेंट? कोई भी डाउट पूछ लेंगे, सर एक बार ये वाला बता दीजिए, एक बार ये वाला बता दीजिए, कोई भी डाउट इन तीनों में कोई भी डाउट पूछ लो, कोई रोक नहीं है। online लाइव लाइव आज पूछ लो, कल नहीं पूछ पाओगे क्योंकि क्योंकि कल फिर लगेगा कि यार अब तो हमको आना चाहिए। आज आज जितना डाउट है पूछ लो। डन, ये तीन तक कोई दिक्कत नहीं। अगला कौन सा निकालना है बोलिए? Office and admin, office and admin क्या कुछ चेंजेस आया? अच्छा कैपेसिटी बढ़ गया, क्या वो फिक्स्ड कॉस्ट है? तो क्या बढ़ेगा? अब साठ छत्तीस हजार यूनिट बनाओ चाहे फोर्टी एट थाउजेंड यूनिट बनाओ, वो डिपेंड ही। क्या याद आ रहा है वाली बातें? जब तक चेंज नहीं बोलेगा कैपेसिटी के कारण तो ये चेंज नहीं होगा। तो बताइए क्या वो चार लाख ही रहेगा? कितने लोग ये सही किए? सही किए। और कितने लोग गलती कर दिए? सही बताओ, सही बताओ, गलती कर दिए, गलती कर दिए, गलती कर दिए। क्या गलती की है? प्रपोर्शनेट ले लिए क्या? हाँ, तो ध्यान रहेगा अगली बार से। ये क्या चेंज होगा कि नहीं होगा? चेंज नहीं होगा। नेक्स्ट कॉस्ट बताओ कौन सा था? क्या इसमें कुछ चेंज मैंने करने बोला? क्या पंद्रह परसेंट इंक्रीज? अच्छा क्या ये यूनिट के वजह से होगा या सिर्फ टोटल बेसिस पे चेंज? कितना था बताओ पिछली बार, और कितना परसेंट से बढ़ जाएगा? तो एक सौ पंद्रह परसेंट कितना आ रहा है? Two lakh fifty three thousand, two lakh fifty three thousand.
क्योंकि आने वाले साल में क्या होगा हमको क्या मालूम, हम तो सिर्फ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, फोरकास्ट कर रहे हैं। हाँ कॉलेज है क्या आज? और कुछ पूछना? एक्सपेक्टेड वर्ड क्यों था यही बोल रही है, तो बोला तो एक्सपेक्टेड मतलब क्या है मेरा, अगले साल क्या है, फोरकास्ट कर रहे हैं हम, हम तो ये मान रहे हैं हो सकता है आने वाले साल में इतना हो। अरे भाई तुमको काम भी आगे जाके यही करना है, बीती हुई घटनाओं का बात तो कोई भी बता देगा, वो तो एक अकाउंटेंट बताएगा, आपको तो क्या करना है कल क्या होगा वो बताने का। अरे भविष्यवाणी करने का पैसा मिलता है और आपको कंपनी का भविष्यवाणी तो करना है कि अगले साल तुम क्या सोच रहे हो, कंपनी में क्या चेंजेस हो सकता है, जो सही होगा उसी को तो पैसा मिलेगा। क्या ये भविष्यवाणी चल रही है? हाँ ये एक्सपेक्टेड है, सब चीज क्या है सोच रहे हैं, हो ना हो बात का बात है। तुम एक सीईओ ऑफ द कंपनी और तुम ये सब सोच रहे हो कि यार आने वाले साल में ऐसा ऐसा हो सकता है हमारे साथ, प्रोजेक्शन डन। भारी भारी वर्ड हो गया, टोटल बताएंगे two six eight two twenty six lakh eighty two thousand three thirty three. हजम हुआ क्या सबको ये? पक्का एवरीबॉडी? चलिए आज यहीं तक रखेंगे। नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट क्लास कब है बताइए? ट्यूसडे। ट्यूसडे को मिल रहे हैं अपने कॉस्ट के लिए again. Basics will get continued. Tata bye bye.